जे बच्चा बार्मी बास आउट भी हैगा एंड मैरेडा ओ अपने स्पाउसनाल कैनडा भी जा सालता जित्थे ओ ऑस्टेलिया एंड यूके नहीं जा सालता तुसी किसे भी बड़े बिजनस्मैन या पॉलिटीशन देखो लो पज़तों डिसकस कर दें ले ताप देख दें लोने बैक्रांड होना उनने बैचलर या मास्टर डिग्री यूके या यूएस तो कीची हूँ जो टम देविच अपना टार्गेट पूरा कारन दे पिछे बच्चा अपना जड़ा लॉंग टम टार्गेट आए उनों भी खडाब करता है उनों के जीटी हुआ दी तरह लग दिया भी है ता बहुत प्यानक चीज है गी है जीटी दे विच तो अड़ा इंटर्वी होना है तो अड़े कागज लगने ने मेरा जड़ा ब्रदर सिस्टर आजया मेरा रेलेटेवाओ इस कंट्री इंच रहनदा में उसके ही जाना अपने तिन साल दे वीजे नों अगल आके इल्लीगल वाले पासे हून चल जाना है पहलना है तो साल दो साल की हीता सी कैंडा जाना सी युस्टेलिया जाना सी कोई प्रॉलम पेगी पैसिमल बहु सारे स्वाल हुन दे मान देशा है और जेड़ा ता बच्चा पड़न दी ग रेजूशन करवा के कम से कम साल दो साल दे तजर्वे तो बार बार के जिए तांकि यो मेंटली परिपेर रवन आफे अजस्ट्मेंट केवे करनी है सास्रीकाल जी अज दाए शो बड़ा इन्फॉर्मल जया होन वाला है इन्फॉर्मल येट वेरी इन्फॉर्मेटिव किस तरह आज E.S.S. दे तिन दिगज हर्मन जी रवनीज जी और विक्रम जी इको मंच दे उत्ते विल शेयर सम थॉर्ट्स अबाउट दिफरेंट कंट्रीज ऑस्ट्रेलिया यूके कैनड़ा एंड ए सारे इन्फॉर्मेशन जीड़े फ्रेश पास आउट बच्चे इस साल 12 दा एक्जाम दे के पास हो इने वधिया नंबरा दे नाल एवरेज नंबरा दारा और पार्ट टाइम जॉब्स आज दाए शो उना सारे सवाला देनाल परया होएगा जो तो आड़ी कांसलिंग करे बैठे कार सगदा है ता पलना आए विलकम ओल त्री ओफ यू इस अड़े डिफरें डिफरेंट ब्रांचेज दे विच अपना रोल बड़िक खुबी जिन्ना ने हजारा बच्चा पिछले पंच साला देविच बखरे बखरे कंट्रीज पेज़े हैं तो तुसी कई तैना नो जान देवी होंगे अपनी कांसलिंग करा के अपने बच्चे भी हो सगदा है या अपने फ्रेंड्स इनर आहीं पेज़े होंगे ता हर्मन जी मेरा पेला सवाल तो अनू रहेगा आज तुसी रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो अनू की लागदा है केडे बच्चे नू ऑस्ट्रेलिया जाना चाहिएदा है मैं थे कोई एंट्री क्रेटीरिया दी गाल नी करदा पया अबाउट दा विजन जादिक बच्चा अपने ऑफिस दे विज हुंदे ने जित्तों हो करो निकल के भी बाइज पहली वार एक कंसल्टेंट नू मिलें जा रहे हैं यह आप 10-12 कंसल्टेंट मिलके आज मापना कंसल्टेंट फाइनल करना तो केडे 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 फैक्टर दुमाग दे चल दे हुंदे ने औस्ट्रेलिया नू लाएक सब्सक्राइब करना तो कि मैं इसलिए लिजिबल हां के नहीं अधिमिशनली लेजिबल हो अकैडमे क्राइटेरिया तो की मेरे को लिए और सावनल फिनेंशिल डॉकुमेंटेशन जीटी वास्ते हैगे ने तब बच्चे दे जादा कोईरी जीटी परस्पेक्टिवी तो हो होना है तो आटे कागज लगने ने एंड सो आन जो एक छोटा एक्जामपल देना है हाजे भी अद्धी दुनिया यह समझ दी है जे मेरा सैलरी कैश दे विच है पिछले एंप्लाइमेंट दा या पिछले एक्स्पीरिंस दा है मैं ऑस्टेलिया लेजिबल नी हैगा हाजे दुनिया यह समझ दी है इस्पेशली स्पाउस के सिजनु लेके जे मेरा स्पाउस ग्राजवेट नहीं है तासी अस्टेलिया जाए नी सकते उते एक दुमाग थौट आंदा फिर मौस्टेलिया वाले पास से जामा या एथे रवनीत में विच लवांगा क्यों यूके वाल जड़े उन्हों प्रेक्टिकल समझा के किस कर देगा राइट एंड जिमें हुन स्पाउस केसे तरह सेकेंड बेस्ट जड़ा कंट्री देखनों मिल्दा है गया जड़ा चेक्लिस देविचा जड़ा यूके उन्हें रवनीत सवाल तो अनू है यूके साब तो पनला में सव जाल एक अरांगा कि यूके एक ऑपर्चुनिटी ती तरह बच्चे लेंदे पही ने भी बाहर जानदा मौका मिल्दा प्याज जित्थे वीजा सौ परसेंट है या एक क्वालिटी एजुकेशन नों भी कितना किते एक बैक्ग्राउंड देविच रख्या जानदा हर एक स् जिदो अपा स्टूडेंट नों मिल देया काफी वरी स्टूडेंट जेड़ा हुंदा ओ अपनी फैमिली बैक्ग्राउंड दे नाल ही लेके आंदा कि मेरा जेड़ा ब्रदर सिस्टर आ या मेरा रेलिटेवाओ इस कंट्री च रहनदा मैं उत्ते ही जाना उदेच दोई शर जाल तो वाद गैप हो गया बारवी वाले बच्चे दा तो उन्हों शेलेट वी डिमीशन पॉसिबल नहीं हुंदी तो ए बच्चेंदी मैं अगर गाल कर रहें पड़े लिखे बच्चिया रीसंट पासओट बच्चिया किसे कार निकदे मॉडिल चो सदे पंच बैंड रह अच्छी युनिवस्ट्री से दो कंट्रियां चे मजूद है तो इस करके मैं कहना कि जेड़े बच्चे ते रीसंट पासओड ने उन्हां लेक ऑपरचुन्टी अपनी बैचलर डिग्री युके तो कंप्लीट कर दी हाँ जे आपा गाल करिये हो न उस्टूडेंस ती जेड सक्सेस रेट हंड़र परसेंट ओके तफिर अपा एक युके नो कंसिस्ट कर दे अपनी इंफरमेशन अपने दमाग दे मिछ जे कोई बच्चा बैचलर डिग्री करन जा रहे है सानु दमाग पता हुंदा कि ये पैसा तिन साल उते पंताली हिजार पॉन या साथ हिजार कर दे देंगे अपना खर्चा मां उत्ते जॉब नहीं करना शुरू कर दांगा सेकेंड इर फीस दा एक बहुत बड़ा कंसर रहना है जड़ा मेरे एक्स्पीरियंस दे विच किते ना किते युके दे विच एक बच्चे नो ड्रॉप करन दी एक थौट नो अग दे देंदा तो उना कोल केड़ा है जा मंतर है या केड़ा है जा फानेशल सपोर्ट है ओवी एक एवरेज परिवारतों जान देने ते उना कोल किये है जा सपोर्ट सिस्टम हैगा अपने दमाग दे विच यो डिगरी कंप्लीट कर लें देने दुज्या बंदा पहले छे मिने बाद या तिन साल दी स्पेशली बैचलर वास्ते ते अपने परवार्च बैठके पहला एज जीज दी जरूर सला कर ले कि जड़ा हो 15 लख रुपय एडिया तो लगा के जा रहे है ते आउना ले अगले दो साल लान दे विच जे उन्नू फैमली दी कि ते भी स्पोर्ट पई अपनी कर लांगा तो बच्चा 90 परसंट अपनी बैचलर डिगरी चड़ेगा चड़ेगा क्यों क्यों देख रहा हुंदा कि मेरे को दूसरे यां तीसरे साल दी फीस मैनेज नहीं होनी को कि आप आप देख दिया जिए तुसी किसे भी कंट्री नू भी देख लो यहां युके दी जान देना तो चार्तो चे बीन्ने मेज्जर चैलेंजेज अंगे तो अडी लीव rigorous नहीं लेके तो अडी प्रे तो अडी स्टडी नहीं आके सू में मानके चालना कि ज़ बच्चा बारमी तो बद तिन साल युके बढ़े तो नहीं अपनी चालेनी करे अगले साल यां अगल प्लान की रहेगा अगर हो थी फैमिली स्पोर्ट कर दिया ते डेफिनेटली यह सनु जाना जाएदा बैचलों से परफेक्ट परफेक्ट और विक्रम जी जो कैनड़ा रिपरसेंट कर दे पहे हैं ते कैनड़ा नो किसे इंट्रड़क्शन दी लोडनी जिमें 6 बैंड इच आ होगी कैनड़ा ही जान दा पहला थोट आंदा ऑस्ट्रेलिया नहीं आंदा युके नहीं आंदा तो वड्यू थिंक इन यॉर एक्स्पीरियंस कैनड़ा पॉपलर क्यों है गया देखो जी हर कंट्री जिमें तुसी गल किती स्टार्ट तुसी ऑस्ट्राइलिया तो कीता दे तेना कंट्रीज दी गल कर रहना कि जदो कोई काउंसलिंग वास्ते बच्चा मेरे को आंदा ओ भी वोजदा किसर केड़ी कंट्री मेरे वास्ते वदिया है होन मेरा सवाल बच्चा नहीं एक को हुंदा कि थोड़ा जान दा मेन रीजन किया है तुसी बाहर जाना के उचान होन कोई बच्चा केंदा जी में जाके अजुकेशन वास जाना होन जेड़ा दा बच्चा पढ़न दी गल कर दा पया वदे वास्ते बैस्ट आप्शन हों दी है यूके और ऑस्ट्रेलिया ठीक है बट जदो काल लान दी है सैटल्मेंट दी विकॉस कैनड़ा ओ कंट्री है क जिते सैटल्मेंट सब तो इजी है गिया एस कंपेर टू ऑस्ट्रेलिया एंड यूके एंड जेड़ा बच्चा है तो अठारा लख वी लख लाके जानदा पया हर बच्चे दे दमाग चे बैक आफ दा एंड एंड एही चल्दा सैटल्मेंट एंड जे मैं ट्रेंड देखा पिछले दास साल बारा साला तो जिनने बच्चे कैनड़ा गया अल्मोस 90-95 परसंट बच्चे हो थे पक्के हो गया मेरे रिष्टदार हो थे गया मेरे फैमिली वाले गया मेरे फ्रेंड्स गई सी चार साल पहला आज हो थे सैटल्दे गया तो बच्चे दे बैक आफ दा मेंड्स सेटल्मेंड चाल दा दमाग दे विच ते उससे करके बच्चा उत्ते जाके थोड़ा कंफ्यूज हो जानदा ऐस्टेलिया पहुंचके वो दे बैक आफ दा मेंड्स सेटल्मेंट ते रखके उस सेटल्मेंट दी दौट चल्जमेंदा एक कोश्चन दा बैक सेटल्मेंट दी दौड है जी शुरू हुंदी है जड़ा बच्चे ना एक्सपीरियंस जे गलना बता हुंदी है तो किते ना किते उस साल दे लीगल वर्क पर पर पेट्टू साइड ते रखके दूजे पास से होना शुरू हो जान दे तो वटा यॉर थाट्स ए बच्चे बहुत वड़ा पर आनक हो जेगा तो वट यू थेंक क्योंकि 18 साल दा बच्चा है बार मी पास दुनिया देखनी आउने हाजे तो जान दे यो पैसे दे गेड़ च पैके किस तरह दे डिसीजन लिंदा हुएगा अपनी लाइफ नू लेके बेसिकली एदे विच मेजर रोल जेड़ा प्ले कर देरे ओना दे जेड़े बार बैठे रिष्टेदार है यहां उनना दे पहला अज तो पांच सथ साल पहला वकेशनल एजुकेशन देवेच गए इसी कि ओपले कर दे यह जड़े किसला देंदे तुसी अपनी बैसले डिग्री ड्रॉप आउट करो तुसी अपनी अडिशन करवा लो क्योंकि फीस भी काठा बादन भी काठा जाना पहुगा ते तुसी पैसे भी कमालोंगी पैसे भी कमालोंगी ता ओ जड़ा शॉट टर्म देवेच अपना टार्गेट पूरा कारन दे पिछे बच्चा अपना जड़ा लॉग टर्ब टार्गेट उनों भी खराब कर बैड़ा ते तो अनलागदा किनना परसेंटेज बच्चा अपना शॉट टर्म दा टार्गेट पूरा कर पांदा हुएगा मलें टर्म्स ऑफ शॉट टर्म दा टार्गेट अड़ा बार्मी पास टूड़ा की होएगा शायद 6-8 मीने बाद वदिया अड़ यूके विच भी फेस करना पहनदा होएगा तो अड़ी इस गालतों मिन्यों गाला याद आई मैं लास्ट एक स्टूड़न दी गाला सा मैं तो बार वी तो बाद मेरेको बार गया यूके दी गाल करें मैं सब्तंबर दोजर बाई इंटेक देली एंड लास्ट मंथ ह इस टॉपिक देगाल गीती उन्हें यूनिवस्टी क्यों ड्रॉप आउट गीती सो सारी कन्वर्शेशन जो बड़ी वधिया कि गाले निकल क्या हो दे पेरेंट्स ने मिनुए कल गया किन्दा कोई प्रॉलम नी सी बहुत वधिया यूनिवस्टी सी असी पैसे दी भी स्प केवे करनी है और शायद ओही काल जो तुसी के अजी ठारा उनी साल वाली एजी हजे दुनिया देखनी है आप अनु सारी चीजा फटा फटाफर चाहिदियां कि जडी तेन साल दी पड़ाई हो जल्दी मोग जे वर्क परमट भी आजे ते पीयर भी होजी बट हार चीज मू ते टाइम लगदा ते टाइम देनारी सानु पता लगदा कि उसी दी वैल्यू की है तो शायद मिन लगदा उसे जल्दबाजी दे वेच्छी बच्चे अपनी जडी स्टडी या उनू छाड़ दिन देया या किसे दे पिछे लाके ओ फैंसे लेलन देया जेडे फैंसले उन तो बहुत कट पॉपलिशन देखेगी जडी कैनाड़ देविच बैचलर या मास्टर्स करन जारी है तो अनू इस ट्रगल पांज परसेंट बंदा जड़ा पका नहीं हो पांदा वर्ट यू थिंक ओधे की एक्शन या की थॉट्ट परसेंट है सुन्दोर दमाग देविच जो थे कैनाड़ इस वन अद वेरी पॉपलर पी आर देस्टिनेशन आइधी डेट देविच ओपांज परसेंट की दमाग दी सोच करके उस डेस्टिनेशन या मंजल तक नहीं पहुंच बंदा वट आर यॉर थॉट्स ऑन देखेगी कैनाड़ अगें एजुकेशन पॉइं और मैंनों दो साल दी एजुकेशन कैनाड़ पेच मिल दी पही है जिवे रवनीत निकल किते कि आज दी रेट चे हर बच्छा जल्दी चीज़ा हो जबे और एक बनने मैं तेन साल दी एजुकेशन करनी है बैशलर डिगरी करनी है औस्टेलिया एंड यूके जाके सेकेंड दुझे बास से में को ऑप्शिन कैनड़ दी यह जिते में ओही जी दो साल ती जाके डिप्लोमा पूरी कर सकता है एंड उस्तों बाद तेन साल दा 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 वर्क पर मिट लाए के अपने अपनों सेटर्में वाले बास से तोर सकते हैंगा तो जिसकर के बच्चे दी जिसकर के बच्चे देना तो माल लो एक प्रफाइल तो आड़े आफिस आदी है और वदी असादे छे बैंड शे बैंड इच ग्राजुएट कर लें आपा 60% मार्क्स तुसी केड़ा कंट्रियों पिछ करोंगे परला तो कि इस गुड़ा कंट्रियों नो पिछ करोंगे पर अगर ओधी फिनेंशल्स एंड ओधी सर्कम्स्तांसिस एंड उदी प्रफेरेंस तो यह नहीं है देन आइवल डेफिनेल्टी की मैनू गाइड करूंगा ओधी प्रोफाइल देकार्डिंग तो देफिनेंशल स्टेबल्टी देकार्डिंग यूके कैनड़ा ओके हूं तो सि दो भी अपनी उथे परफाइलों राइड डाउन करता है ओक किते ना किते सिर्फ 50 परसंट इंफर्मेशन हों दिया जदो अपना गालबात कर दे असली जजबात अंदरों फिर बार निकल देया कि पहलना आज तो साल दो साल की इता सी कैंड़ा जाना सी और शेलिया जाना स करना कि एक तो एक साल दी मास्टर्स मिलेगी सब तो पहला दूसरा अपने स्पाउस ना लेके जा सकता है तीसरा नो कोई भी जादे लंबे चोड़े पेपर अस्रेलिया वंग उनों जीटी ली डखां दी लोडनी पैगी जेना उदा शाय एक किंटेक में सो सागता हां मास् कि एक को ड्रॉबैक सिगा तैट वस फो दस पाउस के से कि वही कैनडा जे स्पाउस नाल नहीं जा सागता है बट इस अ गुट निवस रिसेंटली अपा अलडी ओ ग्रांट्स मित्या इकट्थे स्पाउस के सिज दे कैनडा वास्त है और जे बच्चा बार्वी पास आउट अपने स्पाउस नाल कैनडा वी जा सकता जित्थे ओ ऑस्ट्रेलिया एंड यूके नहीं जा सकता इक्जाक्ली एप्लस पंट तोड़ा दरूर बंदा है बट हाव विल्यू पोट्रेट कि बार्वी पास बच्चा कि हर स्पाउस के सो नहीं सिक्सेस्फुल होके निकलेगा क विच को डिस्क्रिपेंसी रहेगी क्योंकि एस्टेलिया क्लियर आइब बार्मी तो बाद इंडिया दे विच विया जड़े हुंदे ने यह तो अलव मैरिज हुंदी है यह मैरिज फसलिटेशन होंदी है बार जान वस्ते जीरे करके ओच्टो लिया युनिवर्स्टियां स तिन सालना दे विच जजबाद भी बदल दे हैं, हलात भी बदल दे हैं, बहुत कुछ बदल जाना है, जितने रलेशन्चिप खराब हों दी वर्ज ते पहुंच जाना है, I understand and agree, अज केनडा दे विच जजबाद नाल नहीं भी जा पार्या, तुसी तिन मिन्ने छे मिन्ने बाद स्पाउस होते जा सकता है, यह प्रविजन उना दी ओपन है, इवन चाहे में अप्लिकेंट क्लास 12 पास आउट क्यों है, तो डेफिनिटली केनडा द्वांटेज है, So, let's see, इस केस दे विच जवे तुसी डॉकमेंटेशन दी गाल की तीरव नीथ, ता ओ बच्चा है दा डॉकमेंटेशन तो उनो क्यों लगदा चैलेंज आनदा है जित्यों जीटी नू स्वेचो के यूके वाले पास से आनदा है, कि जड़ा यूके चल्दा है, वो चल्द आइप पॉइंट्स बेस से स्टम जोते ही तो अड़े को फंड्स इत्मीना पुराने जाए थाई दिन पुराने फंड्स आगिया, तो अड़े केस लेट रही है तो अजिक बाक्ति दोचल कर देंगा डूकूमेंटेशन दा मींज है कि वो दी हार इक पेपर दे पिछे दा स बूत भी देना पेना पिए पेपर आया कि थो एड़ जगा तो पेपर आया थे जड़ी जड़ी होते वे चीजा यूज हो यहां उदे प्रूफ वी दो अग्जामपल कर लेने किसी ने अपनी आईटी एर फिल कीती है जिए अगरी कल्चर कर दाया जहां बिजनस यहां से अपने प्रॉसस देतरों तो इसका के मैं डॉक्मेटेशन वर्ड यूज कीता सिगा परफेक्ट हुन अर्मन जी टी रिजेक्ट के हों दिया जादे कि इन वस्टी एक पैटरन है गया है रड़ डॉक्मेंटेशन होने चाहिए जमेरे विनीत ने क्या आइट आपकुमेंटे अर्म देओ खाते दिखाओ पैसा कितों आया ते फिर भी डॉक्मेंटेशन प्रवाइड करंदबाद जी टी क्यो रिफ्यूज हो जान दी है गिया ओट यूर थोट्स यह तोड़ा एक्स्पिरियंस मेरे एक्स्पिरियंस देशाब दिनाल जदो तक यूनिवस्टी सैटिस् जडूरी है इन टर्म्स अफ उनन यहने गाइडलाइन से लिए उन एक उन्वस्टी बड़ी पॉपलर आपने पंजाब देविच आपने नेम तो बी इन स्पेसिफिक क्योंकि क्वेश्चन ओदे अगेंस्ट है उन एक उन्वस्टी ने तुसी छे मिने दे फारेंशल सेटम कर लिए अब बेसिकली अगर बच्ची दी जैनुएंटी है डाइफिनेटली उदे कोले पैसा प्राणा प्या होएगा राइट ता उन इस यूनिवस्टी ने इस सित्री के नल प्लैट्फॉम बनाया होया कि जैनुएंटी चेक होड़ी राइट हुन जड़ा मनू समझ आया हर्मन ते रिवनी एजड़ा यूके एंड ऑस्ट्रेलिया दा टग ऑफ वार है यह बेसिकली बड़ा सिंपल ड्रम लैंड करवा पाया जे तो अड़े डॉकुमेंट तुसी स्पेशली बार जाननों मैनेज कर दे पहे हों बहुत सारे लोग की आईटेर नहीं फाइल कराते ह है उनने स्पेशली ओक है प्रसेस वास्ते शुरू कितिया एटेर फाइल करनी है ता ऑस्टेलिया शाहिए उन्हों नौन जीटी करार देगा क्योंकि और रेगुलर उनना दी इंकम डेकलरेशन दी पॉलिसी नहीं है वेराज उत्थे यूके दे अडवांटेज हो जाना है क क्योंकि उननों डॉक्मेंटिशन चाहिदा है साथ तो सुखी कैनेडा जनों कोछी भी नी चाहिदा हैगा सिरफ चार डॉक्मेंट मेंट जड़े हुंदेने एलोए और जी आईसी क्योंकि पैसे सारा था सारा ट्रांसफर हो जानता है